आप भी अगर bstc और पीटीटी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो और ये चैनल आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्योंकि देखिए हम इस वीडियो में rajasthan gk के पिछले एग्जामों में पूछे गए कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों की प्रैक्टिस करने वाले हैं। और देखिए हमारा ये चैनल विशेष तौर पर bstc और पीटीटी एग्जाम के दृष्टिकोण से काफ़ी सारे वीडियो लाता रहता है, काफ़ी सारे क्वेश्चन की क्विज लाता है जो पिछले एग्जामों में पूछे गए होते हैं। तो आपको ये वीडियो ज़रूर से ज़रूर देखना चाहिए और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करना चाहिए, क्योंकि देखिए प्रश्न हम वही करते हैं जो पिछले एग्जामों में पूछे गए होते हैं, एग्जाम पैटर्न पर आधारित होते हैं। तो देखिए अभी bstc और पीटीटी एग्जाम में लगभग तीन से चार महीने का वक्त है, कम से कम माने तो भी। तो देखिए कंपटीशन काफ़ी बढ़ गया है, तो तैयारी आपको अभी से ही थोड़ी-थोड़ी करनी शुरू कर देनी चाहिए। तो देखिए अगर इस वीडियो में हम बात करें तो कुछ प्रश्न देखेंगे जिनका आंसर आपको भी साथ-साथ कमेंट करते हुए चलना है, और जो प्रश्न महत्वपूर्ण है वही हम इस वीडियो में देखेंगे। और देखिए ज़रूरी नहीं कि एक साथ के साथ आपको ये सारे के सारे प्रश्न याद हो जाए, एक साथ तो आपको एक ही वीडियो में याद होंगे नहीं, लेकिन आपको जैसे जैसे प्रैक्टिस होगी ये धीरे धीरे प्रश्न याद होने लग जाएंगे। क्योंकि देखिए bstc और पीटीटी एग्जाम में एकदम फ्रेशर लड़के होते हैं, फ्रेशर स्टूडेंट होते हैं, तो उनको कंपटीशन फील्ड का कुछ अनुभव होता नहीं है, तो आपको धीरे धीरे ये प्रश्न आने लग जाएंगे। और देखिए एक एक दो बार आपने प्रश्न कोई भी सुना हुआ होगा तो भी एग्जाम में अगर आप जाएंगे तो उस प्रश्न के सही होने की संभावना अधिक होगी। तो आपको ये सभी क्विज ध्यानपूर्वक देखनी चाहिए और अधिक से अधिक अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेयर करना चाहिए। तो देखिए तो देखिए अगर पहला प्रश्न देखें, आदिवासी लोगों में जागृति पैदा करने के लिए गोविंद गोविंद गुरु या गुरु गोविंद सिंह किस जिले से संबंधित हैं? गोविंद गिरी, गोविंद गिरी है ये, तो ये किस जिले से संबंधित हैं? गुरु गोविंद गिरी। तो देखिए क्या हो जाएगा इसका आंसर, ये अपने है डूंगरपुर जिले से संबंधित। देखिए विशेष रूप से भील जनजाति, भील जनजाति में जन जागृति और सामाजिक कल्याण का काम करने वाले कौन है अपने? गुरु गोविंद गिरी, गोविंद गिरी। इनका अगर जन्म देखें तो डूंगरपुर के बांसिया गांव में इनका होता है जन्म, डूंगरपुर के बांसिया गांव में जन्म होता है इनका। और इन्होंने भगत आंदोलन चलाया था, भगत आंदोलन। और देखिए आपने काफ़ी बार पढ़ा होगा संप सभा की स्थापना, संप सभा की स्थापना अठारह सौ तिरासी में किसने की थी? अठारह सौ तिरासी में संप सभा की स्थापना करने वाले भी कौन है अपने? गोविंद गिरी। तो इनका जन्म कहाँ हुआ, कहाँ हुआ है अपने? डूंगरपुर जिले के बांसिया गांव में। और जन्म वर्ष पूछे तो आपको ध्यान रखना है अठारह सौ अट्ठावन में इनका होता है जन्म। तो ये सभी बातें आपको ध्यान रखनी है, ये सभी प्रश्न पूछे गए हैं। और देखिए गोविंद गिरी के बारे में एक प्रश्न रीट एग्जाम दो हज़ार सोलह में भी पूछा गया था कि गोविंद गिरी किस जाति से संबंधित हैं? अपने बंजारा जाति के हैं अपने गोविंद गिरी। आजकल जाति के संबंधित भी प्रश्न पूछे जा रहे हैं, जैसे बंजारा जाति इनका हो गया, जैसे विजय सिंह पथिक ये किस जाति के थे? गुज्जर जाति के थे। तो जाति वाला ट्रेंड भी आज चल रहा है आजकल एग्जाम में पूछे जाने का, तो आप ध्यान रखिए गोविंद गिरी अपने बंजारा जाति से संबंधित हैं।
अगला प्रश्न है अपने, राजस्थान में संभागीय व्यवस्था की शुरुआत कब की गई थी? तो देखिए राजस्थान में संभागीय व्यवस्था आपको पता होगा, अभी राजस्थान में सात संभाग और तैंतीस जिले हैं, तैंतीस जिले और सात संभाग। तो ये जो संभागीय व्यवस्था है इसकी शुरुआत कब हुई थी? उन्नीस सौ उनपचास में संभागीय व्यवस्था की शुरुआत होती है हीरालाल शास्त्री के समय उन्नीस सौ उनपचास में। और देखिए इसकी अगर इसकी थोड़ी व्याख्या देके चर्चा करें तो संभागीय व्यवस्था जब मोहनलाल सुखाड़िया, आपको पता होगा राजस्थान के सबसे ज़्यादा वर्षों तक मुख्यमंत्री रहने वाले कौन है अपने सत्रह वर्षों तक मोहनलाल सुखाड़िया। जब ये मुख्यमंत्री थे राजस्थान के उन्नीस सौ बासठ में, तो इन्होंने उस समय संभागीय व्यवस्था बंद कर दी थी, बंद कर दी थी। फिर से शुरुआत किसने की है? हरिदेव जोशी ने। हरिदेव जोशी ने उन्नीस सौ सत्तासी में संभागीय व्यवस्था की वापस शुरुआत की है। तो यहाँ पर तीन फैक्ट महत्वपूर्ण बन जाते हैं। राजस्थान में संभागीय व्यवस्था की शुरुआत कब की गई? उन्नीस सौ उनपचास में। बंद कब की गई? उन्नीस सौ बासठ में। वापस से फिर शुरू किसने की? हरिदेव जोशी ने उन्नीस सौ सत्तासी में। तो ये सारी बात आप ध्यान रखें। और वर्तमान में सात संभाग हैं और सबसे नया संभाग कौन सा है? भरतपुर संभाग, और जिसका गठन कब हुआ है अपने दो हज़ार पाँच में। देखिए एक एक प्रश्न में मैं आपको पाँच से छः प्रश्न कवर करा रहा हूँ, तो आपको ध्यानपूर्वक देखना है इनको। भरतपुर संभाग अपने सबसे नया संभाग है, दो हज़ार पाँच में इसका हुआ है गठन। अगला प्रश्न है अपने, राजस्थान का वह जिला जो राज्य के अधिकतम जिलों के साथ अपनी सीमा साझा करता है, ऐसा कौन सा जिला है? देखिए अपने रीट एग्जाम, रीट एग्जाम अभी दो हज़ार अठारह में जो, सॉरी दो हज़ार इक्कीस में भी हुआ है, सितंबर इक्कीस लेवल वन का जो एग्जाम है अपने, उसमें पूछा गया प्रश्न है ये। तो राजस्थान का ऐसा कौन सा जिला है जो अधिकतम जिलों के साथ सीमा साझा करता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा अपने? तो देखिए पाली जिला जो है अपने, पाली जिला ये आठ जिलों के साथ सीमा साझा करता है, लेकिन यहाँ पर पाली ऑप्शन में दे नहीं रखा है। तो देखिए पाली की बात अगर बात करें तो नागौर जो जिला है, नागौर जिला सात जिलों के साथ सीमा साझा करता है। तो अपने पाली के बाद कौन सा हो जाएगा? नागौर। तो इसका आंसर क्या है? ऑप्शन सी हो जाएगा एकदम सही आंसर। नागौर जिला अपने सर्वाधिक जिलों के साथ सीमा साझा करता है। और देखिए अगर यहाँ पर पाली भी होता और नागर नागौर भी अगर ऑप्शन में होता तो यहाँ पर अपने ऑप्शन कौन सा सही होता? पाली वाला सही होता है, क्योंकि पाली तो आठ जिलों के साथ सीमा साझा करता है और नागौर अपने सात जिलों के साथ सीमा साझा करता है। अगला प्रश्न है, शेखावटी क्षेत्र में सम्मिलित जिला कौन सा नहीं है? तो देखिए शेखावटी क्षेत्र कौन सा सम्मिलित जिला नहीं है? चूरू, सीकर, झुंझुनू या जयपुर। तो क्या हो जाएगा इसका आंसर? तो देखिए चूरू, सीकर, झुंझुनू ये तीनों जिले सम्मिलित रूप से शेखावटी क्षेत्र में आते हैं, लेकिन जयपुर जो जिला है ये अपने ढूंढाड़ क्षेत्र, ढूंढाड़ क्षेत्र अगर आता तो ये अपने जयपुर है, लेकिन शेखावटी में ये सम्मिलित नहीं है। तो ऑप्शन डी हो जाएगा एकदम सही आंसर।
अगला प्रश्न है, रामगढ़ की गोलाकार पहाड़ी निम्न में से कौन से प्रदेश में अवस्थित है? तो देखिए रामगढ़ की गोलाकार पहाड़ी अपने किस प्रदेश में अवस्थित है? तो देखिए रामगढ़ गोलाकार पहाड़ी अपने बारह जिले में है, बारह जिले में। तो बारह जिला अपने हाड़ौती क्षेत्र में आता है, तो हाड़ौती हो जाएगा इसका सही आंसर ऑप्शन बी। तो रामगढ़ की गोलाकार पहाड़ी अपने हाड़ौती क्षेत्र से संबंधित है। अगला प्रश्न है, बरदर्रा या फिर बार दर्रा ये कहाँ स्थित है? तो देखिए अरावली का यहाँ पर भाग पूछा है, किस भाग में अरावली की ये स्थित है दर्रा? तो देखिए बर दर्रा अगर बात करें तो ब्यावर, ब्यावर अजमेर में स्थित है, ब्यावर अजमेर क्षेत्र में। तो ब्यावर अजमेर अपने मध्य अरावली क्षेत्र में आता है, तो ऑप्शन अपने सी हो जाएगा एकदम सही आंसर। ब्यावर अजमेर में अपने बरदिरा दर्रा स्थित है एन एच चौदह पर, एन एच चौदह पर ब्यावर और बर को जोड़ जोड़ने वाला यह दर्रा है, तो आप ध्यान रखें अपने मध्य अरावली हो जाएगा इसका एकदम सही आंसर। देखिए ब्यावर के और प्रमुख दर्रे की बात करें तो एक तो हो गया अपने बर दर्रा, और ब्यावर में एक और, और, और कौन सा है दर्रा? सूरघाट, सूरघाट आ जाए, बर दर्रा आ जाए, शिवपुर घाट आ जाए, शिवपुर घाट, ये सभी कहाँ है अपने ब्यावर में स्थित हैं, मध्य अरावली क्षेत्र के दर्रे हैं ये सभी। और देखिए बर दर्रा अपने एन एच चौदह पर स्थित है, एन एच चौदह पर ब्यावर और बर को जोड़ने वाला दर्रा है। अगला प्रश्न है, राजस्थान की दूसरी सबसे ऊंची पर्वत चोटी कौन सी है? तो देखिए यहाँ पर दूसरी सबसे ऊंची पूछी है, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। सबसे पहली तो कौन सी है अपने? गुरु शिखर, गुरु शिखर जिसको कर्नल जेम्स टॉड ने संतों का शिखर भी कहा है गुरु शिखर को। और इसके बाद कौन सी है अपने? शेर चोटी, ऑप्शन बी शेर हो जाएगा। ये भी अपने सिरोही में, सिरोही में है और गुरु शिखर भी अपने सिरोही में है। इसकी अपने ऊंचाई कितनी है? पंद्रह सौ सत्तानवे मीटर, और अपने गुरु शिखर की कितनी है? सत्रह सौ बाईस मीटर। तो आपको ध्यान रखना है, दूसरी पूछी है अपने यहाँ पर, तो अपने शेर हो जाएगा एकदम सही आंसर। अगला प्रश्न है, अजमेर की आना सागर झील में किस नदी का पानी आता है? तो देख, तो देखिए अपने अजमेर की आना सागर झील में अपने बांडी नदी का पानी आता है। ऑप्शन फर्स्ट, लूणी नदी की जो सहायक नदी है बांडी नदी, इसका पानी आता है अपने आना सागर झील में। आना सागर झील कहाँ है अपने? अजमेर में। अजमेर की अगर प्रमुख झीलों की बात करें तो कौन कौन सी हैं? फाय सागर आ जाए, आना सागर आ जाए, ये सभी अपने अजमेर की झीलें हैं, तो आपको ध्यान रखने हैं। अगला प्रश्न है, राजस्थान के किस जिले में भाखड़ा नांगल बांध से सबसे ज़्यादा सिंचाई होती है? तो देखिए भाखड़ा नांगल बांध से सबसे ज़्यादा सिंचित जिला कौन सा है अपने राजस्थान का? हनुमानगढ़। ऑप्शन बी हो जाएगा एकदम सही आंसर। भाखड़ा नांगल बांध अपने सतलज नदी पर बना हुआ है, सतलज।
और राजस्थान का सबसे ज़्यादा सिंचित जिला कौन सा है अपने? हनुमानगढ़। तो आपको ध्यान रखना है ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, ऑपरेशन फ्लड के सूत्रधार कौन है? तो देखिए ऑपरेशन फ्लड या फिर आ जाए श्वेत क्रांति, श्वेत क्रांति के सूत्रधार कौन है अपने, जनक कौन है भारत में? तो देखिए ये है अपने doctor Verghese Kurien, option C हो जाएगा एकदम सही आंसर। डॉक्टर वर्गीज कुरियन श्वेत क्रांति के जनक हैं। और देखिए अमूल जो दूध आता है, अमूल दूध, इसके फाउंडर कौन थे? ये अपने वर्गीज कुरियन ही है। ऑपरेशन ऑपरेशन फ्लड आ जाए या फिर श्वेत क्रांति आ जाए, इसके सूत्रधार है अपने ये। तो ऑप्शन सी हो जाएगा इसका सही आंसर। देखिए प्रश्न आपको कोई भी आ रहा है तो आप कमेंट करके भी बता सकते हैं, वीडियो पॉज करके उसका आंसर। अगला प्रश्न, राजस्थान का कौन सा शहर पीले पत्थर के व्यवसाय के लिए प्रसिद्ध है? तो देखिए पीले पत्थर के व्यवसाय के लिए अपने कौन सा शहर प्रसिद्ध है? क्या हो जाएगा इसका आंसर? जैसलमेर, ऑप्शन बी हो जाएगा एकदम सही आंसर। देखिए ग्रेनाइट सिटी, ग्रेनाइट सिटी किसे कहते हैं? जालोर को कहते हैं। और अलग अलग रंगों के आधार पर भी शहर प्रसिद्ध है, जैसे पीले शहर हो गया तो अपने जैसलमेर हो जाए हो जाएगा। काला संगमरमर आ जाए, काला संगमरमर तो अपने बेसलाना जयपुर हो जाएगा। तो अपने पीला शहर इसमें सॉरी पीला पत्थर अपने जैसलमेर हो जाएगा, एकदम सही आंसर। अगला प्रश्न है अपने गोठ मांगलोद क्षेत्र का संबंध किस खनिज से है? तो देखिए अपने राजस्थान के हम खनिज पढ़ते हैं, उसमें नाम आता है गोठ मांगलोद क्षेत्र। तो देखिए अपने जिप्सम के लिए प्रसिद्ध है, जिप्सम के लिए। और अपने नागौर जिले में है, नागौर जिले में, नागौर जिला राजस्थान का जिप्सम का सर्वाधिक उत्पादक है ये। तो जिप्सम अपने गोठ मांगलोद क्षेत्र हो जाएगा इसका सही आंसर। देखिए गोठ मांगलोद के अलावा जिप्सम कहाँ कहाँ से निकलता है राजस्थान में? इसके अगर विशेष संदर्भ में बात करें तो बीकानेर का जो जामसर है, बीकानेर जामसर, जहाँ पर देश के सब देश की सबसे बड़ी खदान है जिप्सम की, बीकानेर जामसर हो गया। इसके अलावा जैसलमेर का जो मोहनगढ़ है वहाँ से भी होता है। बीकानेर का लूणकरणसर है, यहाँ यहाँ पर भी जिप्सम की खदान है। तो आपको ध्यान रखना है जिप्सम हो जाएगा अपने गोठ मांगलोद क्षेत्र। ये काफी बार पूछा गया प्रश्न है। अगला प्रश्न है, आदि वराह की उपाधि जिस राजपूत शासक ने धारण की है वह कौन है? तो देखिए आदि वराह की उपाधि किसने धारण की है? तो देखिए गुज्जर प्रतिहार का जो शासक था मिहिर भोज, इन्होंने अपने आदि वराह की उपाधि धारण की थी। तो ऑप्शन सी हो जाएगा एकदम सही आंसर, मिहिर भोज ने यह धारण की थी आदि वराह की उपाधि। अगला प्रश्न है, उदय सिंह के साथ चित्तौड़गढ़ छोड़ने के पश्चात पन्ना को किस स्थान पर आश्रय प्राप्त हो सका था? तो देखिए आपने पढ़ा होगा राजस्थान के जो इतिहास पढ़ते हो आप मेवाड़ का विशेष संदर्भ में पन्ना दाय के बारे में आपने पढ़ा होगा। ये किसकी दाय दायमा थी? अपने उदय सिंह जी की दायमा थी। उदय सिंह जी कौन है? अपने महाराणा प्रताप के पिता। तो देखिए उदय सिंह जी की जान बचाने के लिए इन्होंने पन्ना दाई ने अपने बेटा था, जो इनका बेटा कौन था? चंदन, चंदन बेटा था, इनका बलिदान कर दिया था उदय सिंह जी की जान बचाने के लिए। तो देखिए अपने बेटे चंदन के बलिदान के बाद उदय सिंह जी को लेकर यह कहाँ चली गई थी? कुंभलगढ़। कुंभलगढ़ का जो किलेदार था आशा देवपुरा, आशा देवपुरा, तो इन्होंने इनकी सहायता की थी कुंभलगढ़। तो ऑप्शन सी हो जाएगा इसका सही आंसर। देखिए एक प्रश्न पूछा गया था, पन्नादाय किस जाति से संबंधित है? तो पन्नादाय अपने है गुज्जर जाति से संबंधित। तो ऑप्शन सी हो जाएगा कुंभलगढ़ इसका सही आंसर। अगला प्रश्न है, सिरोही राज्य प्रजामंडल का संस्थापक कौन था? तो देखिए सिरोही प्रजामंडल की स्थापना किसने की थी अपने? गोकुल भाई भट्ट ने। ऑप्शन सी हो जाएगा एकदम सही आंसर। गोकुल भाई भट्ट अपने सिरोही प्रजामंडल के संस्थापक हैं। और देखिए गोकुल भाई भट्ट को राजस्थान का गांधी भी कहा जाता है। राजस्थान का अगर गांधी आ जाए तो किन्हें कहते हैं? गोकुल भाई भट्ट को कहा जाता है। अगला प्रश्न है, भीलों का प्रसिद्ध लोकगीत जिसे स्त्री और पुरुष साथ मिलकर गाते हैं, तो ऐसा कौन सा लोकगीत है? तो देखिए भीलों का प्रसिद्ध लोकगीत जिसे स्त्री और पुरुष साथ मिलकर गाते हैं, ये अपने हमसीडो। ऑप्शन डी हो जाएगा एकदम सही आंसर। इसको स्त्री और पुरुष साथ मिलकर गाते हैं। अगला प्रश्न है, गोगा जी का जन्म कहाँ हुआ था? तो देखिए गोगा जी जिनको जाहर पीर के नाम से भी जानते हैं, जाहर पीर आ जाए तो किसने किन्हें कहते हैं? गोगा जी को। तो इनका जन्म कहाँ हुआ था अपने? ददर, ददरेवा। ऑप्शन डी ददरेवा कहाँ है अपने? चूरू जिले में। तो आपको ध्यान रखना है ददरेवा में गोगा जी का जन्म हुआ है और जाहर पीर के नाम से इनको जाना जाता है। अगला प्रश्न है, बाटाड़ू का कुआं जिसे रेगिस्तान का जल महल भी कहा जाता है, यह किस जिले में है? देखिए कई बार रिपीट हो गया है, लगभग 10 से ज़्यादा बार रिपीट हो गया है, 10 से ज़्यादा बार। तो देखिए सबसे पहले तो आपको ध्यान रखना है रेगिस्तान का जल महल किसे कहते हैं? बाटाड़ू का कुआं को कहते हैं और अपने ये बाड़मेर जिले में स्थित है। ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा इसका सही आंसर। हमने पहले भी ये प्रश्न काफी बार देखा है। तो बाड़मेर जिले में स्थित है अपने रेगिस्तान का जल महल, जिसे जो कौन है अपने बाटाड़ू का कुआं। तो देखिए एक प्रश्न का आंसर आप कमेंट करके बताना, हमीर हट ग्रंथ के लेखक कौन है, यानी कि किसके द्वारा रचित है अपने हमीर हट ग्रंथ, ये आप सभी को कमेंट करके बताना है। ये हमने पहले देख लिया ये प्रश्न। तो देखिए इस वीडियो में बस इतना ही। ऐसे ही हम लगातार bstc और पीटीटी एग्जाम के संदर्भ में जो भी महत्वपूर्ण प्रश्न बन सकते हैं लगातार ऐसे क्विज हम लेकर आते रहेंगे। तो आपको वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर करें, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।